तो हेलो गाइस, स्वागत है तुम सबका और एक ब्रांड न्यू वीडियो में। आज के वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Dream Cricket 24 के अपकमिंग Features, Release Date और डिवाइस स्पेसिफिकेशन के ऊपर कि कौन कौन से डिवाइस में ये गेम सपोर्टेड होने वाला है। बिना टाइम वेस्ट के सीधा मुद्दे पे आते हैं। तो हमारा पहला फीचर जो निकल के आ रहा है, अभी तक हम लोगों को Dream Cricket 24 में सिर्फ ऑटो रनिंग देखने को मिल रहा था, लेकिन इस नए अपडेट के बाद से तुम मैनुअल रनिंग भी कर सकते हो। और अगर तुम्हें मैनुअल रनिंग नहीं करना है तो ऑटो रनिंग का फीचर्स तो वहाँ पे रहेगा ही, लेकिन डेवलपर ने और एक फीचर्स दे दिया कि मैनुअल रनिंग कर सकते हो। तो हमारा दूसरा जो फीचर्स निकल के आया है, अभी तक तुमको सिर्फ बॉलिंग में विकेट लेने के बाद ही सेलिब्रेशन देखने को मिल रहा था, लेकिन इस अपडेट के बाद से 50 या 100 करने पे भी बैटिंग सेलिब्रेशन देखने को मिल जाएगा। जब मैच विन करोगे तुम तब भी तुमको सेलिब्रेशन देखने को मिल जाएगा, नया कुछ एनिमेशन वाला। इसका एक छोटा सा क्लिप हम यहाँ पर दिखा दे रहे हैं। हमारा तीसरा जो फीचर्स है वो है कि हर एक गेम का एक प्रोग्रेशन का स्टाइल रहता है। यहाँ पर Dream Cricket 24 में अपना प्रोग्रेशन स्टाइल जो है वो एक्सपी के हिसाब से रखा है। यहाँ पे तुमको हर एक गेंद पे चौके छक्के या रन लेने के भी बैटिंग जब करोगे तब बैटिंग एक्सपी मिलेगा। एंड जब बॉलिंग कर रहे हो तुम तो विकेट लेने पे एंड फील्ड में अगर कोई कैच वगैरह रन आउट वगैरह हो जाए तो वहां पे फील्डिंग और बॉलिंग एक्सपी मिलेगा तुमको। चाहे तुम मैच जीतो या हारो, तुम्हारा लेवल अप होता रहेगा, एक्सपी के जितना बढ़ेगा तुम्हारा उस हिसाब से लेवल अप होता रहेगा। चलो अभी भी बहुत सारे अपडेट बाकी है जो कि इस वीडियो में मेरे को देना है, लेकिन उससे पहले अगर ये वीडियो अभी तक पसंद आ रहा है तो वीडियो को लाइक करना मत भूलना, और अगर नए हो चैनल में, अगर ऐसे ही कंटेंट देखना चाहते हो रेगुलर तो चैनल को भी कर दो सब्सक्राइब। चलो तो अभी बात कर लेते हैं डिवाइस स्पेसिफिकेशन के बारे में, जिसके लिए बहुत सारे बंदे वेट कर रहे होंगे जिन लोगों के डिवाइस में अभी तक ये गेम चल नहीं रहा था। तो डेवलपर ने एक बहुत ही बढ़िया अच्छा काम किया है, वो ये किया है कि जो फाइल साइज था गेम का वो कम कर दिया है, और जो लोडिंग स्क्रीन में टाइम लगता था ना वो भी घटा दिया थोड़ा सा। तो हो सकता है जब पूरा गेम निकल के आए तो जब लो एंड डिवाइस थे, जिन डिवाइसों में सपोर्ट हो नहीं रहा था गेम, उस डिवाइस में भी चल सकता है गेम। तो ये बहुत बड़ी गुड न्यूज़ है लो एंड डिवाइस प्लेयरों के लिए। हमारा नेक्स्ट जो फीचर्स निकल के आ रहा है वो आ रहा है गेम प्ले के रिलेटेड। सिर्फ ग्राफिक्स अच्छा हो जाने से ही तो कोई गेम अच्छा नहीं हो जाता ना, गेम प्ले भी बढ़िया होना चाहिए। इसीलिए डेवलपर ने बहुत बढ़िया काम किया है। नया बैटिंग शॉट्स ऐड किया है, नया बॉलिंग एक्शन भी ऐड किया है, साथ ही साथ फील्डिंग में किया है इम्प्रूव। और अभी तक एक जो चीज़ हो रहा था कि जो फास्ट बॉलर है वो 140 के स्पीड से ही बॉल डालता हुआ जा रहा था, तो अब से जब ये अपडेट आ जाएगा उसके बाद से बॉलिंग में जो स्पीड वेरिएशन वो भी देखने को मिलेगा। ये बहुत बढ़िया चीज़ है, नहीं तो अभी 140 से ही बॉल डाल रहा था जो फर्स्ट बॉलर थे। नेक्स्ट जो हमारा अपडेट निकल के आ रहा है वो आ रहा है कि इस अपडेट के साथ साथ नए लेजेंड्स भी ऐड होने वाले हैं गेम के अंदर, जैसे कि Stuart Binny, Liam Plunkett, Corey Anderson और और भी मेरे हिसाब से तो और भी बहुत सारे होने वाले हैं, लेकिन अभी तक बस इन तीनों का नाम ही जो है वो ही रिवील किया है। वीडियो के आखिर में बात कर लेते हैं release date के बारे में कि कब गेम ये रिलीज होने वाला है। तो डेवलपर ने खुद बोला है कि जितना करीब हम वर्ल्ड कप के करीब आते जाएंगे उतना ही चांसेस बढ़ जाएगा ये गेम रिलीज होने के लिए। तो तुम एक्सपेक्ट कर सकते हो कि या तो सितंबर एंड या तो अक्टूबर के पहली वीक में तुमको एक गेम रिलीज होता हुआ दिख जाए। चलो इसी के साथ वीडियो को यहीं पे करते हैं। Stay safe, stay happy guys.